Hello friends, welcome back to our YouTube channel. मेरा नाम है अमन कौशिक और आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। कैसा था आज का बाजार और क्या रहेंगे लेवल्स कल आने वाले दिन के लिए। सबसे पहले दोस्तों nifty के साथ शुरुआत करते हैं। देखिए यहाँ पे nifty में हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में बात करी थी कि मार्केट एक रेंज में ट्रैप है, nifty banknifty दोनों ही कोई बहुत बड़ा मूव आ नहीं पा रहा है। और आज के दिन भी हमने देखा कि मार्केट जहाँ पे ओपन हुई थी तो हमने देखा फर्स्ट आवर में जो फर्स्ट आवर था trading का आज का, तो उसमें मार्केट ने हमारा सपोर्ट 1 तो ब्रेक कर दिया था 17,800 का जो हमने बनाया था, लेकिन 17,700 जो हमारा सपोर्ट 2 था वहाँ मार्केट ब्रेक नहीं कर पाया और वहाँ से सपोर्ट लेके मार्केट वापस आज एक रेंज में ट्रैप हो गई जो कि 17,700 से 17,800 की ऑलमोस्ट रेंज थी। तो आज मार्केट बंद हुआ है 17,764 पे मार्केट बंद हुआ है। तो कल के लिए क्या रेंज रहेगी वो डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो हमारा nifty में अभी जो सपोर्ट 1 है वो हमारा सेम रहेगा, 17,700 का जो लेवल है वो हम अपना सपोर्ट 1 लेके चलेंगे करंट सिनेरियो में, और सपोर्ट 2 हम वहाँ से फर्दर 50 पॉइंट नीचे 17,650 को लेके चल सकते हैं हम यहाँ से करंट सिनेरियो में। अपसाइड में अगर बात करेंगे 17,800 जो है वो हमारा रेजिस्टेंस रहेगा। अभी इतना नियर बाय का हम रेजिस्टेंस में इसलिए लेके चल रहा हूँ जो रेजिस्टेंस 1 है नियर बाय का, क्योंकि अभी विक्स मार्केट में बहुत कम है, अभी 13.3 का विक्स है ऑलमोस्ट मार्केट में, और अभी मेरे हिसाब से मार्केट में कोई 200-250 पॉइंट का एक दिन में मूवमेंट देखना रेयर रहेगा, या फिर अगर कोई मार्केट में न्यूज़ होगा तो ही देखने को मिलेगा। और इतने कम विक्स में हो सकता है प्रीमियम आजकल मार्केट आजकल थोड़ा सा ऐसे ही रेंज बाउंड होकर रह जाए अपनी ओपनिंग से। तो रेजिस्टेंस 1 जो है मेरा मार्केट में वो 17,800 का है, अभी जहाँ पे क्लोज हुआ है वहाँ से फर्दर 40-50 पॉइंट ऊपर, और रेजिस्टेंस 2 जो है वो रहेगा 17,900 का। इससे हम लोग ये भी लेके चलेंगे, अगर हमें कोई अपसाइड में बड़ा मूव देखता है मार्केट 18,000 लेती है तो 18,000 का जो लेवल है ये हमारा रेजिस्टेंस है, इसको हम रेजिस्टेंस 3 मार्क कर सकते हैं, या फिर इसको हम अपने माइंड में लेके चल सकते हैं कि भाई ये वाला जो लेवल है ये भी एक अच्छा रेजिस्टेंस लेवल है, क्योंकि मार्केट 17,750 पे क्लोज हुआ है ऑलमोस्ट, और यहाँ से ये लेवल जो है 250 पॉइंट दूर का है। तो अभी रेजिस्टेंस 1 हमारा 17,800 से 810 का रहेगा और रेजिस्टेंस 2 हमारा 17,900 का रहेगा nifty में, और 18,000 का जो लेवल है इसको हम रेजिस्टेंस 3 के तरीके से लेके चल सकते हैं। डाउन साइड में भी देखिए बात करते हैं तो हमने अभी बात करी है 17,700 का लेवल जो है ये हमारा सपोर्ट 1 है, सपोर्ट 2 हमारा 17,650 का जो लेवल है ये रहेगा, और डाउन साइड में और अगर फर्दर नीचे ले सकते हैं तो 17,550 जैसे अगर इनकेस कोई बड़ा मूव देखने को मिलता है बाजार में तो 17,550 या 17,500 के आसपास अगर बाजार गया तो वहाँ से हम एक रिवर्सल का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, या फिर उसको हम एक अच्छा सपोर्ट लेके चल सकते हैं मार्केट में। तो आइए banknifty की तरफ चलते हैं दोस्तों। देखिए banknifty में भी nifty के जैसा ऑलमोस्ट सिमिलर इंसिडेंस हुआ है। मार्केट जहाँ पे कल क्लोज हुआ था आज उसी एरिया में ऑलमोस्ट ओपनिंग हुई है, और उसके बाद मार्केट ने डाउन साइड में एक स्विंग ट्रेड भी बनाया था यहाँ पे, और मार्केट ने 41,150 के आसपास का लो लगाया था। हमने रेंज की जो बात करी थी कि मार्केट जो हमें लग रही है ऑलमोस्ट 41,800 से 41,100 के बीच में ही मार्केट ट्रैप लग रही है और मार्केट ने 41,100 के आसपास से ही ऑलमोस्ट 150 के पास से थोड़ा सा रिवर्सल लेके 41,250 पे बंद हुआ है, जो कि एक ऑलमोस्ट सपोर्ट एरिया था मार्केट के लिए। तो ये कल के बारे में बात करते हैं दोस्तों। देखिए banknifty में कल के दिन के लिए जो मेरा पहला सपोर्ट है, सपोर्ट 1 जो है मार्केट का 41,100 का जो एरिया है, ये मेरा सपोर्ट 1 रहेगा मार्केट में, क्योंकि ये जो कंसोलिडेशन एरिया है उसका जो डाउन लेवल है, सबसे नीचे का लेवल है, वो 41,100 का है। तो 41,100 जो है वो मेरा रहेगा सपोर्ट 1 और सपोर्ट 2 जो मैं लेके चल सकता हूँ, यहाँ से हम 40,800 का जो लेवल है ये ले सकते हैं, या फिर 40,600 जो कि फर्दर वहाँ से 500 रुपये नीचे है, उस लेवल को हम सपोर्ट 2 लेके चल सकते हैं। तो अपसाइड के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों कि अपसाइड में मार्केट 41,260 पे क्लोज हुआ है। तो जो हमारा अभी जो मेन रेजिस्टेंस लेवल है, जो हमने इस रेंज के बारे में बात करी है, देखिए इसको एक बार मार्क कर लेते हैं। तो ये जो रेजिस्टेंस है, जो मार्केट में जो रेंज है नीचे ऊपर मार्केट जिगजैग कर रहा है, तो इसमें जो मेन एरिया है वो हमारा 41,750 से 41,800 का जो एरिया है, यही हमारा मेन रेजिस्टेंस है। लेकिन 41,250 पे जो मार्केट है वहाँ से अगर हम देखेंगे तो वहाँ से 41,450 से 41,500 का जो लेवल है, येस ये लेवल है, इसको हम अभी जो करंट सिनेरियो में रेजिस्टेंस 1 लेके चलेंगे। इसको हमने रेजिस्टेंस 1 क्यों लिया है, क्योंकि देखिए हम काफ़ी टाइम देखते हैं यहाँ पे एक बार पहले मार्केट ने इस एरिया पे ही अच्छा रेजिस्टेंस लिया था प्रीवियसली, उसके बाद इस एरिया में मार्केट थोड़ा ट्रैप हो गया था और हमने थर्सडे के दिन भी देखा था मार्केट इस एरिया में ही ऑलमोस्ट फर्स्ट हाफ ट्रेड किया था और सेकेंड हाफ भी जो था वो 41,500 के आसपास ही हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी, क्योंकि 41,500 जो है एक राउंड फिगर का लेवल है और इस एरिया में आके मार्केट को अच्छा सपोर्ट रेजिस्टेंस मिल सकता है। तो 41,500 का जो लेवल है 450 से 500 का, ये हमारा रेजिस्टेंस 1 रहेगा और रेजिस्टेंस 2 जो है हमारा 41,750 से 800 का रहेगा। डाउन साइड में हमने सपोर्ट की बात करी है, मार्केट में जो है 41,100 का जो लेवल है ये हमारा सपोर्ट 1 रहेगा और सपोर्ट 2 वहाँ से फर्दर हम 300 रुपये नीचे जो है 40,800 या फिर 40,600 का जो लेवल है इसको भी हम सपोर्ट 2 लेकर चल सकते हैं कल के दिन के लिए। तो that's it दोस्तों, यही है मेरी कल के दिन के लिए रेंज nifty और banknifty के लिए। यस, कोई बहुत बड़ी हमने रेंज अभी बात नहीं करी है, बहुत बड़े रेजिस्टेंस सपोर्ट के बारे में हमने बात नहीं करी है, क्योंकि जैसे कि हमने बात करी थी मार्केट में विक्स कम है और विक्स कम होने की वजह से मार्केट में अभी थोड़े दिन एक्सपेक्टेशन ये है कि मूवमेंट भी मार्केट में थोड़ी सी कम ही रहेगी। तो आज की रेंज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। आज की वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, thank you.